नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। जदयू नेता Upendra Kushwaha इन दिनों अक्सर अपने बयानों के कारण सुर्खियां बटोर रहे हैं और इन्हीं बयानों के बीच एक अचानक से उनके ऊपर हमले की भी बात आई। जी हां, जदयू नेता Upendra Kushwaha को लेकर के कहा गया कि आरा में एक कार्यक्रम में हिस्सा लेने के लिए गए Upendra Kushwaha पर कुछ लोगों ने उनके काफिले पर हमला कर दिया और इस पर Upendra Kushwaha ने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके वीडियो दिखा करके बताया है कि किस तरीके से हमलावरों ने उन पर हमला किया, उनके काफिले को निशाना बनाया और उन्होंने इसे लेकर के किसी पर सीधा-सीधा तो आरोप नहीं लगाया, लेकिन इशारों में उन्होंने कई बातें कही हैं। तो जहां Upendra Kushwaha अपने ऊपर हुए हमले की बात कर रहे हैं, वहीं अब पुलिस प्रशासन की ओर से जो बातें सामने आई हैं उसमें साफ तौर पर कहा गया है कि Upendra Kushwaha पर कोई हमला नहीं हुआ है। जी हाँ, Upendra Kushwaha पर कोई हमला नहीं हुआ है, बल्कि यह कुछ अलग किस्म का माजरा था। दरअसल Upendra Kushwaha ने अपने ऊपर हुए हमले को लेकर के यहाँ तक अब कहा है कि bihar के डीजीपी RS Bhatti चाहें तो खुद जांच टीम का नेतृत्व करें और मेरे ऊपर हुए हमले की जांच कराएं, उस जांच को खुद वो अपनी निगरानी में करें। Upendra Kushwaha यहीं तक नहीं रुके थे, उन्होंने यहाँ तक कहा कि bihar के जो मुख्य सचिव हैं, चाहे तो डीजीपी और मुख्य सचिव दोनों संयुक्त रूप से मेरे ऊपर हुए हमले की जांच करें। लेकिन अब जो भोजपुर जिला प्रशासन की ओर से जारी किया गया एक बया-, एक क्या एक चिट्ठी है, उसके अनुसार बताया गया है कि पूरी तरीके से जो बातें कह रहे हैं Upendra Kushwaha वह निराधार हैं, उनके ऊपर कोई हमला नहीं हुआ था, बल्कि यह जदयू के कार्यकर्ताओं और स्थानीय कुछ लोगों के बीच का विवाद था, इसमें Upendra Kushwaha शामिल नहीं थे, यानी कि हमले की जद में Upendra Kushwaha नहीं थे। भोजपुर के जिला प्र-, जो जिला प्रशासन है, पुलिस प्रशासन है, उसकी ओर से क्या-क्या कहा गया है, पहले आप यह सुनिए। दरअसल भोजपुर जिले के जगदीशपुर के अंतर्गत आने वाले ज-, नैका टोला में घटित घटना के संबंध में अब पुलिस की ओर से एक बयान जारी किया गया है। उसमें कहा गया है कि श्री Upendra Kushwaha पूर्व केंद्रीय मंत्री, अध्यक्ष केंद्रीय संसदीय बोर्ड, जनता दल यूनाइटेड सह सदस्य bihar विधान परिषद के बारे में अभी प्राप्त जानकारी के अनुसार उनको दिनांक 30 जनवरी 2023 को बक्सर से सीधे patna जाना था। सूचना मिली कि माननीय पूर्व केंद्रीय मंत्री श्री Upendra Kushwaha बक्सर से सीधे patna न जाकर जगदीशपुर के नैका टोला पहुंचे, जहां उनके समर्थकों तथा स्थानीय जनता दल यूनाइटेड के कार्यकर्ताओं के बीच इसमें दो स्थानीय व्यक्ति क्रमशः अशोक कुमार पिता राजेश्वर प्रसाद सिंह साकिन नैका टोला जगदीशपुर एवं प्रेमचंद्र कुमार उर्फ प्रेम मौर्य पिता शिवदयाल सिंह साकिन मडिया थाना नवानगर, जिला बक्सर, वर्तमान नईका टोला, वार्ड नंबर चौदह, जगदीशपुर, राजकुमार सिंह के मकान के चोट लगी है। इनका इलाज अनुमंडलीय अस्पताल जगदीशपुर में कराया जा रहा है। स्थानीय लोगों द्वारा बताया गया कि काफिला पर किसी प्रकार का पथराव नहीं किया गया था। माननीय पूर्व केंद्रीय मंत्री Upendra Kushwaha को किसी तरह का आघात नहीं हुआ है। इस मामले में अग्रतर जांच की जा रही है। यह चिट्ठी अनुमंडल पदाधिकारी जगदीशपुर भोजपुर की ओर से जारी किया गया है और साफ तौर पर कहा गया है कि जो बातें की जा रही हैं उसमें उनके समर्थकों और स्थानीय जनता दल यूनाइटेड के समर्थकों के बीच में आपसी झड़प हुई थी, यानी कि कोई पत्थरबाजी की घटना Upendra Kushwaha के काफिले पर या Upendra Kushwaha पर नहीं हुआ था, बल्कि Upendra Kushwaha के जो कुछ समर्थक वहां मौजूद थे उन्हीं के ऊपर भोजपुर जिले के जगदीशपुर के नईका टोला में वहां पे Upendra Kushwaha के समर्थकों और जदयू के कार्यकर्ताओं के बीच में झड़प हुई, जिसके बाद वहां पे इस पूरा का पूरा जो ये मामला है मीडिया में आया। Upendra Kushwaha ने कई तरीके की बातें कही हैं और इस मामले में bihar के डीजीपी और मुख्य सचिव तक को जांच का जिम्मा संभालने की बात कही है। तो देखना है कि अब पुलिस की ओर से जो सफाई पेश की गई और साफ तौर पर कहा गया है कि Upendra Kushwaha पर कोई हमला नहीं हुआ था, पथराव नहीं हुआ था, बल्कि उनके समर्थकों और जदयू के कार्यकर्ताओं के बीच में झड़प हुई थी। ऐसे में अब Upendra Kushwaha क्या कहते हैं? एक और बड़ा सवाल यह है कि पुलिस की ओर से जो चिट्ठी जारी की गई है उसमें यह भी कहा गया है कि Upendra Kushwaha के समर्थकों और जदयू के कार्यकर्ताओं, यानी कि पुलिस ने भी एक प्रकार से बता दिया है कि Upendra Kushwaha के समर्थक अलग हैं और जदयू के समर्थक अलग हैं। तो देखना है आगे bihar की राजनीति में और क्या-क्या होता है।